आपके भविष्य के दरवाजे बड़े पैमाने पर खुल जाएँगे अगर आप स्कूल में फर्स्ट न आए। आप वास्तव में देख सकते हैं कि मैं अपने जीवन में क्या कर सकता हूँ। पाँच लोगों की टीम बनाएँ और एक दूसरे के लिए हर विषय में ट्यूशन दें। लोग जीवन के हर पहलू को ऐसे ही लेते हैं। परीक्षा का मतलब है उनका पेट खराब हो जाता है। मैं बहुत अच्छे से जानता हूँ क्योंकि मेरा भाई एक फार्मेसी चला रहा था
Uh, you know, in
मैसूर में, और परीक्षा का मतलब था कि हर कोई आकर पेट ठीक करने की दवाई लेता था और फिर परीक्षा देने जाता था, नहीं तो वे परीक्षा हॉल को गंदा कर देते। ऐसा क्यों? और वही चीज उनके साथ होती है जब वे नौकरी के लिए जाते हैं, यही उनके साथ होता है जब वे शादी करते हैं। वे बस हर चीज से डरते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि तैयारी नहीं है, है ना? वजह यही है कि आप किसी चीज को लेकर घबराए हुए हैं। मैं अभी कुछ लोगों से बात कर रहा था। पिछले तीन बार जब हमने यहाँ हेलीकॉप्टर मंगाया, तीन अलग-अलग पायलट आए। मैं उन्हें देख रहा था, वे बहुत ज्यादा घबराए हुए थे। उन्हें तीन हजार घंटे की उड़ान का अनुभव था। मैं बस सौ घंटे में पायलट बना हूँ। मैं बहुत खुशी से हेलीकॉप्टर उड़ाता हूँ, किसी भी चीज के बिना। इस हद तक कि अमेरिका में मेरे इंस्ट्रक्टर से हमारे एक व्यक्ति ने पूछा, आप सद्गुरु के बारे में क्या सोचते हैं? क्या वे आपके लिए अच्छे छात्र रहे हैं? और ऐसी सारी चीजें। उन्होंने एक चीज कही, उनके बारे में मेरी एक ही चिंता है, लगता है कि वे मौत से नहीं डरते। उन्होंने पूछा, इससे आपका क्या मतलब है? वो बोले, चाहे आप इंजन बंद कर दें, वे मुस्कुराते रहते हैं और जो करना है वही करते हैं। हेलीकॉप्टर में ये एक बड़ी चीज होती है, ऑटो रोटेशन। मतलब आप इंजन बंद कर दें और इंजन के बिना नीचे उतरें, हमेशा एक इमरजेंसी की तैयारी में। आपको समझाने के लिए इसमें क्या है, जो ट्रेनिंग क्राफ्ट हम उड़ाते हैं उसमें इंजन बंद हो जाता है। आपको एहसास होने के लिए, देखिए इस एहसास में थोड़ा समय लगता है। आप लगातार उड़ रहे हैं, इंजन फेल होता है, तो आपको जानने में कि इंजन फेल हो गया है, ये समझने में दो तीन सेकंड लगते हैं, क्योंकि रोटर अब भी शोर कर रहा है। सिर्फ एक वाइब्रेशन खत्म हो जाता है और हाँ, मीटर बंद हो जाता है। लेकिन अगर आप मीटर नहीं देखते और किसी से बात कर रहे हैं और वाइब्रेशन देखने से चूक जाते हैं, तो आपको पता भी नहीं चलता कि वो फेल हो गया है। लेकिन ये आपको ज्यादा से ज्यादा सात सेकंड देता है।
Seven seconds is all you have.
सिर्फ सात सेकंड में आपको तीन जरूरी चीजें करनी होंगी। अगर आप वो तीन जरूरी चीजें उन सात सेकंड में नहीं करते तो आप मर जाएँगे। आप आखिरी उड़ान का मजा ले सकते हैं।
तो जब हम बिना किसी चेतावनी के उड़ रहे हैं, एक प्रशिक्षण ये है कि वे इंजन बंद कर देते हैं। तो मैं बस वो करता हूँ जो मुझे करना है और बहुत उत्साहित हो जाता हूँ। और मैंने सौ से ज़्यादा ऐसी लैंडिंग की है। तो वे बोले, मैं सच में उनके लिए डरता हूँ क्योंकि उनमें डर नहीं है। मैंने कहा, मेरे पिता की भी यही समस्या थी, सिर्फ़ आपकी नहीं। मेरे पिता अपना सिर पीटते हुए बोलते थे, इस लड़के के दिल में कोई डर नहीं है, इसका क्या होगा? मैं कभी नहीं समझ पाया क्यों।
Why is fear a qualification?
डर एक काबिलियत क्यों है? डर एक गुण क्यों है? जागरूकता एक गुण है, सजगता एक गुण है, ज्ञान एक गुण है, आखिर डर एक गुण क्यों है? तो अगर आप अपनी परीक्षा को लेकर बहुत डरे हुए हैं, आप अच्छा करेंगे, क्या ऐसा है? आप किसी इंटरव्यू के लिए बहुत डरे हुए हैं, आपको अच्छा करना चाहिए, क्या ऐसा है? आप शादी करने से बहुत डरे हुए हैं, आपको अच्छा करना चाहिए। मैं लोगों को हर चीज़ इसी तरह लेते हुए देखता हूँ। इसका क्या मतलब है? इसलिए कोई ऐसे सोचता है, बोर्ड परीक्षा, आगे जाकर मेरा क्या होगा? आपके भविष्य के दरवाजे बड़े पैमाने पर खुल जाएँगे अगर आप स्कूल में फर्स्ट न आए, क्योंकि फिर कई सारे अवसर होंगे। अगर आप अगर आप निन्यानवे प्रतिशत लाते हैं तो आप मेडिकल कॉलेज पहुँच जाएँगे, या आपको नब्बे प्रतिशत आते हैं तो आप इंजीनियरिंग कॉलेज पहुँच जाएँगे। अगर आप पैंसठ प्रतिशत लाते हैं तो आपका जीवन खुल जाता है। आप वास्तव में चारों ओर देख सकते हैं, मैं अपने जीवन के साथ क्या कर सकता हूँ। अब सारे टीचर परेशान हैं।
Sadhguru is just
सदगुरु पूरा स्कूल बर्बाद कर रहे हैं। आप में से जो लोग बारहवीं की परीक्षा और दसवीं की परीक्षा देने जा रहे हैं, मैं चाहता हूँ कि चाहे टीचर ये करें या नहीं, उन्हें भूल जाइए। मैं चाहता हूँ कि विद्यार्थी अक्टूबर के अंत तक अपना पाठ्यक्रम पूरा कर लें और परीक्षा के लिए तैयार हो जाएँ। ठीक है? अक्टूबर के अंत तक आप आराम से अपनी परीक्षा देने के लायक हो जाएँ। अगर आपको डरना है तो आप अक्टूबर में डरिए। नवंबर में हम आपको एक और देंगे। आप उसे थोड़ी आसानी से कर पाएँगे, आप बिना टैबलेट के जा सकते हैं। दिसंबर में हम दो और परीक्षाएँ लेंगे, उसे दीजिए। जनवरी में आप मजे कीजिए, फरवरी में बस थोड़ा बहुत किताब देख लीजिए। स्कूल का आखिरी साल है, मजे कीजिए। मार्च में परीक्षा आए तो बस वहाँ जाइए और आप पहले ही पाँच बार ये कर चुके हैं, तो दिसंबर तक आप पाँच बार वही परीक्षा देकर बोर हो गए होंगे, तो आप बोर्ड परीक्षा के लिए तैयार हैं।
बारहवीं, दसवीं, पाँच लोगों की टीम बनाएँ। वे साथ मिलकर पढ़ें। टीम इस तरह बनाएँ कि जो लोग अलग अलग विषयों में अच्छे हैं, वे साथ हों और एक दूसरे के लिए हर विषय में ट्यूशन दें और टीचर उनकी मदद करें। देखिए, सीखना अगर किसी इंसान के लिए जब आप कुछ नया सीखते हैं, जब आप कुछ ऐसा सीखते हैं जो आप नहीं जानते थे, वो आपको खुशी देता है या कष्ट? उससे आपको खुशी मिलनी चाहिए, है ना? एक इंसानी बुद्धि के लिए यह स्वाभाविक है। अगर आप कुछ ऐसा सीखते हैं जो आप नहीं जानते तो आपको खुशी मिलती है। इसे इतने कष्ट के साथ क्यों किया जा रहा है? बोर्ड एग्ज़ाम बोर्ड एग्ज़ाम, अगर आप जानते हैं तो क्या आप उसे गलत लिखेंगे? नहीं। हाँ, अगर आप सिर्फ़ परीक्षा के लिए याद करने की कोशिश कर रहे हैं तो आप उसे गलत लिख सकते हैं। परीक्षा के लिए रटने की कोशिश का मतलब है कि आप धोखेबाज हैं। आप समझे? आप सिर्फ़ याद करके एक दिन के लिए लोगों को बेवकूफ़ बनाने और ये कहने की कोशिश करना चाहते हैं कि आप पास हो गए और आपने कुछ नहीं सीखा, आपने धोखा देना सीखा है। अपना जीवन धोखे से शुरू मत कीजिए, ये अच्छी बात नहीं है। ये आपके जीवन के लिए अच्छी बुनियाद नहीं है। बस किसी तरह सौ नंबर लाना। सिर्फ़ एक दिन के लिए आपने कुछ याद किया और पेपर पर उसे उलट दिया, क्या यह धोखा नहीं है? शिक्षा के मकसद को ही हराना है ना? हम कुछ जानते हैं इसलिए हमें अगली क्लास में जाना चाहिए। ये नहीं कि हमने किसी तरह परीक्षक को चकमा दे दिया इसलिए अगली क्लास में चले गए। हमारे जीवन में उसका क्या अर्थ है? उसका कोई अर्थ नहीं। अपना जीवन धोखे से शुरू मत कीजिए। कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि कौन आपके बारे में क्या सोचता है। महत्वपूर्ण यह है कि आप अपने जीवन में अपनी बुनियादी ईमानदारी बनाए रखें। एक इंसान के लिए यह बहुत ज़रूरी है। मेरा विश्वास कीजिए। यह किसी को धोखा देने की बात नहीं है, यह किसी से बेहतर होने की बात नहीं है। यह है कि मैं यहाँ हूँ, मैं अपने समय का सबसे अच्छा इस्तेमाल करूँगा जब मैं यहाँ हूँ। मैं पूरी कोशिश करूँगा। कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि कोई इसे मंजूर करता है या नामंजूर। और कोई दो इंसान एक जैसे नहीं होते। कोई हाई स्कूल में बैक बेंचर हो सकता है, मगर वो जीवन में फ्रंट बेंचर हो सकता है। तो ये कुछ नहीं तय करता। अपने जीवन में हर जगह पर, स्कूल से कॉलेज और प्रोफेशन तक, हम ये सोचकर खुश ना हो कि कोई हमसे पीछे है या कोई हमसे नीचे है। आपको किसी और की असफलता का आनंद क्यों लेना चाहिए? अगर आप अपने पहली रैंक का आनंद लेते हैं तो बस वही महत्वपूर्ण है, है ना? आप किसी और की असफलता का आनंद ले रहे हैं, ये बीमारी है। आप जो जानते हैं उसका आनंद लेना चाहिए। आपको अपनी खोज का आनंद लेना चाहिए। आप अपनी जानने की इच्छा पूरी होने का आनंद लेते हैं। आपको उसी का आनंद लेना चाहिए, किसी और से आगे निकलने का नहीं।